नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Saral Gharelu Nuskhe में। दोस्तों, सर्दियों का मौसम शुरू होते ही घुटनों के दर्द की समस्या बढ़ने लगती है, खासकर उन लोगों को जिन लोगों को गठिया का रोग है, आर्थराइटिस का रोग है, या फिर जिन लोगों को घुटने में चोट लग गई थी उन लोगों को भी सर्दियों में कुछ ज्यादा ही दर्द होता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ बेहद ही आसान से घरेलू उपाय बताने जा रहा हूं, जिनका प्रयोग करके आप घुटनों के दर्द से बहुत ही जल्दी, बहुत ही शीघ्र, बिना किसी साइड इफेक्ट के छुटकारा पा सकते हैं। तो आइए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इस YouTube channel Saral Gharelu Nuskhe को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के ये नुस्खे जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहला नुस्खा है सेब का सिरका। दोस्तों, एक चम्मच सेब के सिरके को एक गिलास गर्म पानी में डाल करके इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। खाना खाने से दो घंटे पहले इसे पी लीजिए। ऐसा करने से घुटने का दर्द या फिर आर्थराइटिस का दर्द या फिर गठिया के दर्द में बहुत ही जल्दी आपको आराम मिल जाएगा। जिन लोगों को घुटने में चोट लग जाने के कारण दर्द हो रहा है, वे लोग एक चम्मच सेब के सिरके में एक चम्मच नारियल का तेल मिला करके इसे घुटने पर अच्छी तरीके से मालिश कर लें। दो तीन मिनट मालिश करने के बाद इसे घुटने पर लगभग आधे घंटे के लिए लगा छोड़ दें। ऐसा आप दिन में तीन से चार बार कर सकते हैं। ऐसा करने से घुटने के दर्द में तुरंत राहत मिल जाता है। लेकिन ध्यान रखिएगा, पहले नुस्खे का भी प्रयोग आपको जरूर से करना है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं दूसरे उपाय को। दोस्तों, दूसरा उपाय है हल्दी। दोस्तों, हल्दी का प्रयोग करके भी आप घुटने के दर्द में तुरंत आराम पा सकते हैं। एक चम्मच हल्दी, एक गिलास नारियल का दूध या फिर बादाम का दूध भी ले सकते हैं। नारियल का दूध या फिर बादाम के दूध को गर्म करके इसमें एक छोटा चम्मच हल्दी मिला करके इसे अच्छे तरीके से मिक्स करके पी लीजिए। ऐसा करने से घुटने के दर्द में आपको तुरंत आराम मिल जाएगा। दोस्तों, ध्यान रखिएगा, गाय के दूध या फिर भैंस के दूध का प्रयोग आपको नहीं करना है। दोस्तों, घुटने के दर्द का आयुर्वेदिक इलाज हल्दी की मदद से बहुत ज्यादा किया जाता है। हल्दी में करक्यूमिन नामक प्रमुख तत्व पाया जाता है। ये एंटी इन्फ्लेमेटरी की तरह काम करता है। कुछ वैज्ञानिक शोधों में पाया गया है कि हल्दी के प्रयोग से जोड़ों के दर्द या फिर घुटने की सूजन को कम किया जा सकता है।
दोस्तों, हल्दी का एक और तरीके से आप घुटनों के दर्द या फिर गठिया के दर्द में प्रयोग कर सकते हैं। आधी चम्मच हल्दी, थोड़ा सा चूना और एक चम्मच सरसों के तेल को अच्छी तरीके से मिक्स करके इसे थोड़ा गर्म कर लीजिए। उसके बाद जिस जगह पर घुटने में दर्द हो रहा है वहां पे इसे लगा लीजिए। लगाने के बाद दो तीन मिनट के लिए पट्टी बांध करके छोड़ दीजिए। इस लेप को आपको दो से तीन बार अपने घुटनों पर लगाना है, लेकिन ध्यान रखिएगा लेप गर्म होना चाहिए। इस लेप से घुटने के दर्द में बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। दोस्तों, आइए अब तीसरा उपाय जान लेते हैं, जो कि बहुत ही आसान है। एक गिलास पानी में एक इंच अदरक के टुकड़े को ग्रेट करके डाल दीजिए। इस पानी को तब तक उबालिए जब तक कि ये एक गिलास पानी आधा कप ना रह जाए। फिर उसके बाद इस पानी में थोड़ा सा शहद डाल करके पी लीजिए। ऐसा करने से भी घुटनों के दर्द में बहुत आराम मिलता है। जिन लोगों को शुगर यानी कि डायबिटीज है, वे लोग इसमें शहद ना मिलाएं, इसमें नींबू निचोड़कर पी सकते हैं। या फिर वे लोग जिन लोगों को थायराइड की समस्या है, वे लोग नींबू का भी प्रयोग नहीं करेंगे। जिन लोगों को थायराइड की समस्या है, वे लोग इस पानी में एक चुटकी काली मिर्च डाल करके पी सकते हैं। जिन लोगों के घुटने में चोट लग जाने के कारण बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है, वे लोग अदरक के रस को घुटने पर लगा करके पाँच मिनट के लिए छोड़ दें। पाँच मिनट के बाद इसे हल्के गुनगुने पानी से साफ कर लें और दोबारा से अदरक के रस को अपने घुटने पर लगा लें। इस प्रोसेस को आप दो से तीन बार कर सकते हैं। ऐसा करने से भी घुटने के दर्द में बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। चलिए आइए अब जानते हैं तीसरा उपाय, जो कि बहुत ही ज्यादा आसान है। दोस्तों, एक चम्मच मेथी के दाने को आप रात में पानी में भिगो दें। सुबह उठ करके मेथी को छान लें और इस पानी को सिप सिप करके पी जाएं। ऐसा करने से आपको घुटनों के दर्द में या फिर जिन लोगों को पुराने समय से आर्थराइटिस का रोग है, उन लोगों को भी इस उपाय से बहुत ही ज्यादा आराम मिलता है। अब जो बची हुई मेथी होगी, उस मेथी का आप पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को घुटनों पर लगा लें। आधे घंटे के लिए घुटनों पर इस पेस्ट को लगा करके ऐसे ही छोड़ दें। आधे घंटे के बाद इस पेस्ट को उतार दें और फिर हल्के गुनगुने पानी से धो लें। ऐसा करने से घुटनों के दर्द में बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। घुटनों का दर्द बहुत ही शीघ्र दूर हो जाता है। चलिए दोस्तों, अब घुटने के दर्द को दूर करने का हम चौथा उपाय जानते हैं। दोस्तों, घुटने के दर्द को दूर करने के लिए आपको एक चम्मच नींबू का रस लेना है और एक चम्मच शुद्ध तिल का तेल लेना है। इन दोनों को आप मिक्स कर लें। मिक्स करके अपने घुटनों पर लगा लें। इसे अपने घुटनों पर 30 से 40 मिनट तक लगा छोड़ दें। इसके बाद हल्की गुनगुने पानी से धो लें। इस प्रयोग को आप चार से पांच बार दोहरा सकते हैं।
दोस्तों, ये प्रयोग आर्थराइटिस के रोगियों के लिए या फिर जिन लोगों को गठिया की समस्या है उनके लिए बेहद ही कारगर है। इस नुस्खे का प्रयोग वे लोग भी कर सकते हैं जिन लोगों को घुटनों में अंदरूनी चोट लग गई हो और काफी समय से ये दर्द बना रहता है या फिर ठीक नहीं हो पा रहा है, उन लोगों के लिए भी ये नुस्खा बेहद ही कारगर रहेगा। चलिए दोस्तों, अब हम लोग जानते हैं घुटने का दर्द या फिर गठिया के दर्द या फिर आर्थराइटिस की वजह से जोड़ों में होने वाले दर्द का पांचवा उपाय। दोस्तों, सबसे पहले आपको ले लेना होगा 50 ग्राम लहसुन, 25 ग्राम अजवाइन, 10 ग्राम लौंग और 200 ग्राम सरसों का तेल। लहसुन, अजवाइन और लौंग को आपको अच्छी तरीके से पीस लेना है। अब इन सभी सामग्रियों को तेल में डाल करके कुछ देर के लिए जला लीजिए। जब तेल ठंडा हो जाए तो कांच की बोतल में इस तेल को छान करके डाल दीजिए। अब जब भी जरूरत हो तब इस तेल से अपने घुटनों पर मालिश करिए। वैसे दिन में 2 से 3 बार इस तेल की अपने घुटनों पर मालिश आपको जरूर करनी चाहिए। ऐसा करने से घुटने मजबूत होंगे, घुटनों की मांसपेशियां मजबूत होंगी और घुटनों में होने वाला दर्द वो चाहे किसी भी वजह से होगा, चाहे आर्थराइटिस की वजह से हो, चाहे गठिया की वजह से हो या फिर घुटनों में दर्द चोट की वजह से भी होगा, तो वो भी दूर हो जाएगा। चलिए दोस्तों, अब हम लोग जानते हैं छठा उपाय, जो कि है जैतून का तेल। दोस्तों, सर्दियों में जैतून के तेल से आपको अपने घुटनों की मालिश लगभग 10 से 15 मिनट के लिए करनी चाहिए। ऐसा करने से घुटनों को ताकत मिलती है, घुटनों की मांसपेशियां मजबूत होती हैं। पुदीने की तेल की 7 बूंदें और 1 चम्मच नारियल के तेल को आपको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और इसे अपने घुटनों पर 10 से 15 मिनट मालिश करनी है, जो कि एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज मोशन में करनी है। ऐसा करने से घुटने में होने वाले दर्द से आपको तुरंत राहत मिल जाएगी। साथ ही इससे आपके घुटनों की मांसपेशियां मजबूत होंगी, घुटने मजबूत होंगे। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे कल एक और नई इंटरेस्टिंग सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।